नमस्कार दोस्तों, welcome to Taiyari 360 IAS। मैं हूं चांद कुबा। दोस्तों, आज की सबसे इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ हमें देखने को मिल रही है वो ये कि high level committee on One Nation One Election के द्वारा अपनी रिपोर्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को सौंप दी गई है। ये जो कमेटी है it was headed by former president of India Shri Ramnath Kovind ji and इनके साथ और बहुत सारे members including home minister of India इस कमेटी के मेंबर्स हैं। अब इस रिपोर्ट में जो सबसे बड़ी रिकमेंडेशन दी गई है वो ये कि लोकसभा के जो इलेक्शंस हैं, यानी कि जो हमारे general elections and state legislative elections को एक साथ कराया जाना चाहिए। इसके अलावा और बहुत सारी रिकमेंडेशंस इसमें दी गई हैं। कुछ नए आर्टिकल्स को इंट्रोड्यूस करने की बात कही गई है, कुछ एग्जिस्टिंग आर्टिकल्स को अमेंड करने की भी बात इस रिपोर्ट में कही गई है। आज हम वो डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन से। इस सेशन से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने Taiyari 360 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह के वीडियोस के लिए डेली बेसिस पे आप देखते रहेंगे। चलिए इस रिपोर्ट की बात करते हैं। सबसे बड़ी रिकमेंडेशन तो मैंने आपको बताई कि general elections and state legislative elections को एक साथ कंडक्ट कराया जाना चाहिए। इसके साथ ये भी कहा कि over the period of time हम इन दोनों इलेक्शंस के साथ म्युनिसिपैलिटीज एंड विलेज पंचायत्स के इलेक्शंस को भी सिंक्रोनाइज करना चाहेंगे। So that will be in the next phase. Initially इन दो इलेक्शंस को यहां पर सिंक्रोनाइज करने की बात की गई है। इसके अलावा हमें देखने को मिलता है कि इस आर्टिकल I mean इस, इस कमेटी की रिपोर्ट में एटलीस्ट फाइव आर्टिकल्स को या तो अमेंड करने के लिए या फिर नए आर्टिकल्स को ऐड करने के लिए यहाँ पे सिफारिश की गई है। सो मेजर फाइव चेंजेस हमें कॉन्स्टिट्यूशन में देखने को मिल सकते हैं। अब आर्टिकल 82 ए एक नया आर्टिकल इंट्रोड्यूस करने के लिए यहाँ पे सिफारिश की गई है। ये नया जो आर्टिकल यहाँ पे लाने की सिफारिश की गई है, बेसिकली इसमें ट्रांजिशन कैसे होगी उसके ले उसको लेकर चर्चा होगी। सो, इसमें जैसे मान लीजिए आज की डेट में हमें देखने को मिलता है कि एटलीस्ट 18 स्टेट्स ऐसी हैं जिनके चुनाव लोकसभा के चुनाव से काफी लंबे गैप पे होते हैं। अब सभी स्टेट्स के चुनाव को एक साथ लाना और लोकसभा के साथ सिंक करने का जो प्रोसीजर है, जो तरीका है, वो 82 ए में हमें देखने को मिलेगा। क्या कहा गया है 82 ए को लेकर, चलिए देखते हैं। तो इसमें कहा गया है कि जो अभी इलेक्शंस होने वाले हैं लोकसभा के, यानी कि 2024 में जो इलेक्शन होने वाले हैं, 2024 में जो लोकसभा के इलेक्शन होने वाले हैं, इन इलेक्शंस का रिजल्ट आने के बाद जो लोकसभा की फर्स्ट सिटिंग होगी, उस फर्स्ट सिटिंग की जो डेट होगी उसे हम कट ऑफ डेट बनाएंगे, राइट। और उस कट ऑफ डेट के बाद, सो मान लीजिए लोकसभा के इलेक्शंस होते हैं अप्रैल एंड मई में, एंड उसके बाद let's assume कि 1 जून 2024 को फर्स्ट सिटिंग हो जाती है। अब कहते हैं जी ये जो फर्स्ट सिटिंग होगी लोकसभा की, इसके बाद जितनी भी स्टेट लेजिस्लेटिव इलेक्शंस होंगे, जितनी भी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज में इलेक्शंस होंगे, उन सभी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस को हम इस तरह से लेकर चलेंगे कि उनतीस में जब नेक्स्ट लोकसभा के चुनाव होंगे तब ये जितने भी बीच में इलेक्शंस हुए हैं इन सभी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज को हम इकट्ठे इनकी टर्म दो हज़ार उनतीस में ओवर कर देंगे विद लोकसभा। सो होगा क्या? होगा ये कि भाई let's say जो हमारी फर्स्ट सिटिंग डेट होगी वहां से लेकर दो हज़ार उनतीस में जब नेक्स्ट चुनाव लोकसभा के होंगे तब तक किसी का अगर इलेक्शन 2025 में होता है, किसी स्टेट का इलेक्शन अगर 2026 में होता है या किसी का 27 में होता है, इन सभी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज की जो टर्म होगी वो उसी समय तक होगी जो टर्म या जिस जो टर्म लोकसभा की होगी, जो अपकमिंग लोकसभा की जो टर्म होगी। एंड दो हज़ार उनतीस में जब अभी अपकमिंग लोकसभा की टर्म खत्म होगी, इसी के साथ साथ ये जितनी भी लेजिस्लेटिव असेंबलीज होंगी इनकी टर्म को भी खत्म कर दिया जाएगा एंड एक साथ फिर दो हज़ार उनतीस में सभी लेजिस्लेटिव असेंबलीज एंड लोकसभा के चुनाव जो है वो कंडक्ट कराए जा सकेंगे। अब इसमें यह भी सवाल उठ के आता है कि मान लीजिए कोई ऐसी असेंबली है जिसका let's say चुनाव होता है 2025 में और 2026 या 2027 में उसको या तो डिसॉल्व कर दिया जाता है या फिर नो कॉन्फिडेंस मोशन के द्वारा डिसॉल्व कर दिया या फिर हंग असेंबली आ गई, तो ऐसे में क्या होगा? इसका भी सोल्यूशन इस रिकमेंडेशन में दिया गया है और इसमें बताया गया है कि मान लीजिए कोई 2025 में चुनाव हुआ, राइट। सो इसमें हम एक बार यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। सो let's say 2025 में कोई चुनाव होता है किसी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का। सो मानकर चलते हैं हम हरियाणा का चुनाव हो गया जी 2025 में, वैसे 2024 के एंड में होगा, ठीक है। अब मान लीजिए 2025 में हरियाणा का चुनाव होता है और 2026 या 2027 में हम ये मानकर चलते हैं कि भाई यहां पर नो कॉन्फिडेंस मोशन आ जाता है जिसकी वजह से सरकार डिसॉल्व हो जाती है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में सरकार को सपोर्ट नहीं मिलता है। उसके बाद नई सरकार बनती है 2027 में। अब ये 2027 में जो नई सरकार बनेगी, जो क्योंकि यहां पे नो कॉन्फिडेंस मोशन के कारण पहली सरकार जो है वो डिसॉल्व हो गई और 2027 में जो नई सरकार बनेगी उसकी टर्म कितनी होगी, तो बोलते हैं जी जो एग्जिस्टिंग सरकार थी उसकी जो रिमेनिंग टर्म होगी उस तक ही उसकी होगी, यानी कि दो हज़ार उनतीस तक ही उसकी टर्म होगी, उसके बाद वो टर्म एक्सटेंड नहीं होगी। इसी तरह से हंग लेजिस्लेटिव असेंबली के केस में भी किया जाएगा। सो ये दो यहां पर मेजर सोल्यूशन हमें देखने को मिलते हैं। तीसरा यहां पे जो मेजर सोल्यूशन यहां पे दिया गया है वो है आर्टिकल 325 में अमेंडमेंट लाने का, और कहा गया है कि पूरे भारत के लिए एक सिंगल इलेक्टोरल रोल बनाया जाना चाहिए और एक single electoral photo identity card यानी कि एपिक बनाया जाना चाहिए by Election Commission of India in consultation with State Election Commission. So ये जो एपिक होगा और ये जो सिंगल इलेक्टोरल रोल होगा ये आप लोकसभा के लिए भी, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज के लिए भी एंड साथ ही में जो हमारे जो लोकल इलेक्शंस हैं उसके लिए भी यूज करेंगे। तो ये तीनों के लिए एक ही यहाँ पर हमें आइडेंटिटी कार्ड और एक ही इलेक्टोरल रोल देखने को मिल सकता है। एक और जो यहाँ पर अमेंडमेंट सुझाई गई है that is article 324 ए लाने की बात कही गई है, जिसके तहत पार्लियामेंट को यह पावर देने की बात कही जा रही है कि parliament may make a law to ensure that elections to municipalities and panchayats be held together with general election. So ये पार्लियामेंट को पावर दी जाएगी कि पार्लियामेंट कानून बनाकर जब पार्लियामेंट को सही लगेगा तब लोकसभा के साथ ही पंचायत एंड म्यूनिसिपैलिटीज के इलेक्शन भी इकट्ठे करा पाएगी। तो ये मेजर रिकमेंडेशंस थी इस कमेटी की। अब कमेटी की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखिए कमेटी ज्यादा पुरानी नहीं है, 2023 सितंबर में ही ये बनाई गई थी। मैंने आपको बताया कि प्रेजाइडिंग ऑफिसर कौन थे इसके, तो श्री रामनाथ Kovind थे जो कि हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट रहे हैं, उसके अलावा होम मिनिस्टर रहे हैं इसके member, leader of opposition, former leader of opposition in Rajya Sabha Ghulam Nabi Azad थे इसके member, former, uh, finance commission chairperson N K Singh, former Lok Sabha secretary general Subhash C Kashyap, senior advocate Harish Salve and former chief vigilance commissioner Sanjay Kothari, ये सब इस पूरी के पूरी कमेटी के मेंबर रहे हैं। अब देखिए जो One Nation One Election का आइडिया है ये भारत के लिए नया नहीं है। इनफैक्ट जब हमारे पहले जनरल इलेक्शंस हुए थे 1951, 1952 के दौरान, उन जनरल इलेक्शंस के साथ ही सभी स्टेट्स में भी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज के इलेक्शंस हुए थे और ये सिलसिला अगले तीन इलेक्शंस के लिए चला था, यानी कि 1952 के बाद 1957, उसके बाद हमें देखने को मिलता है कि 62 एंड 67, ये तीन बार जो जनरल इलेक्शंस हैं और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज के इलेक्शंस हैं एक ही बार हुए हैं, इकट्ठे हुए हैं। उसके बाद की जो टर्बुलेंट कंडीशंस थी, पॉलिटिकल कंडीशंस थी, उसमें हुआ ये कि 68 एंड 69 में कुछ स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज को डिसॉल्व कर दिया गया, जिसकी वजह से पूरा का पूरा जो साइकिल है वो डिसरप्ट हो गया। 1970 में हमें देखने को मिलता है कि जो हमारी लोकसभा है वो भी समय से पहले डिसॉल्व हो गई एंड उसके बाद फिर पूरा का पूरा जो साइकिल है वो डिसरप्ट हो जाता है। 1983 में एक बार आइडिया लाया गया था when election commission, I mean, uh, election commission की तरफ से कि भाई फिर से एक बार दोबारा इकट्ठे किया जाना चाहिए इन सभी चुनावों को, लेकिन ये हो नहीं पाया। अब और कहीं पे क्या साइमल्टेनियस इलेक्शंस होते हैं, तो यस हमें देखने को मिलता है कि साउथ अफ्रीका में एंड स्वीडन में ये सब इक-, इकट्ठे इलेक्शंस होते हैं। साउथ अफ्रीका की अगर हम बात करें सो वहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि नेशनल और जो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के इलेक्शंस हैं these are held simultaneously और हर 5 इयर्स में ये इलेक्शंस होते हैं और उन इलेक्शंस के 2 साल बाद जो म्युनिसिपैलिटीज हैं उनके इलेक्शंस होते हैं। स्वीडन की अगर मैं बात करूँ तो नेशनल लेजिस्लेचर के और जो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर हैं या फिर काउंटी काउंसिल्स हैं और लोकल बॉडीज के जो इलेक्शंस हैं ये सब इकट्ठे होते हैं हर 4 वर्षों में। सितंबर Second Sunday of September in every fourth year ये इलेक्शंस इकट्ठे कराए जाते हैं। अब बेनिफिट क्या होंगे One Nation वन पोल के या One Nation One Election के? जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो बेनिफिट्स का ही है। देखिए, सबसे जो ज्यादा बेनिफिट है वो ये कि भाई गवर्नेंस में डिस्ट्रैक्शंस डिस्ट्रैक्शंस जो है वो कम हो जाएंगे, क्योंकि हम देखते हैं कि भाई समय समय पे चुनाव आते रहते हैं, कभी किसी स्टेट का चुनाव आ गया, कभी कहीं का चुनाव आ गया, फिर जनरल इलेक्शंस आ गए, तो हमारे जो गवर्नेंस के लोग हैं, हमारे जो मिनिस्टर्स हैं, वो उसी में बिजी रहते हैं, इंक्लूडिंग सेंटर एंड स्टेट के मिनिस्टर्स। तो ये एक ही बार में खत्म हो जाएगा। दूसरा क्या है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो बार बार अलग अलग चुनाव आने पे स्टेट्स में लग जाता है या फिर पूरे देश में लगता है, उसका इंपैक्ट पड़ता है भाई, क्योंकि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में कोई नई अनाउंसमेंट सरकार नहीं कर सकती है, कोई बड़े कदम नहीं उठा सकती है। सो ये बार बार जब एमसीसी लगता है तो उसका इंपैक्ट देखने को मिलता है। सो वो एक बार में ही हो जाएगा तो खत्म हो जाएगा। पॉलिटिकल करप्शन, अब देखिए चुनाव आते हैं, चुनाव में पैसा पानी की तरह बहाया जाता है, कुछ सही तरीके से लीगल तरीके से जो इस्तेमाल होता है वो तो है, लेकिन गलत तरीके से भी यहाँ पे पैसा हमें देखने को मिलता है कि भाई पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा लगाया जाता है, उसके ऊपर काफी लगाम लगेगी, क्योंकि एक बार चुनाव हो रहे हैं, मल्टीपल चुनाव नहीं हो रहे हैं। फिर कहते हैं जी जो reduce election expenses for the political parties, तो इलेक्शन एक्सपेंसेस, अब देखिए इलेक्शन एक्सपेंसेस की अगर मैं बात करूं तो यहां पर एक आंकड़ा है एडीआर की तरफ से, that is Association for Democratic Reforms की तरफ से, वो ये कि 2019 के जो जनरल इलेक्शंस हुए थे उसमें लगभग साठ हजार करोड़ रुपए का खर्चा आया था। अब ये 2019 के एक इलेक्शंस की हम जनरल इलेक्शंस की बात कर रहे हैं, जब स्टेट्स के इलेक्शंस होते हैं तो वहां पर ये खर्चा फिर रिपीट हो जाता है। तो ये जो खर्चा है ये एक जगह पर आ जाएगा और इसमें काफी ज्यादा बचत होगी, सरकार का पैसा भी और जो पार्टीज हैं उनके पैसे की भी यहाँ पे बचत होगी। अल्टीमेटली ये सारा पैसा आम जनता का ही पैसा है, तो आम जनता का पैसा तो बचेगा ही। फिर क्या कहता है जी, लॉ एनफोर्समेंट रिसोर्सेज जो है हमारे, क्योंकि देखिए जब भी चुनाव आते हैं हमारे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को डिप्लॉय किया जाता है, पूरी की पूरी स्टेट मशीनरी को डिप्लॉय किया जाता है, डिस्ट्रिक्ट मशीनरी को चुनाव का ही काम दे दिया जाता है, हमारी आर्म्ड फोर्सेस को वहां पे लाया जाता है। तो ये जो है इनको बार बार ड्यूटी से बचा, I mean duties में एंगेज नहीं होना पड़ेगा एंड हॉर्स ट्रेडिंग का खर्चा जो है वो, I mean जो खतरा है वो यहाँ पर बच जाएगा। इसके अलावा क्या है, सिटीजन्स की कन्वीनियंस। देखिए सिटीजन्स की कन्वीनियंस क्या है, क्योंकि एक बार चुनाव हो रहे हैं, वो दो महीने में हो जाए, वो तीन महीने में हो जाए, स्टेट के भी निपट गए, सेंटर के भी निपट गए, और अगली बार जब होगा सिस्टम, जब तो पंचायत से म्यूनिसिपैलिटीज के भी हो जाएंगे। सो होगा क्या कि बार बार की वो जो कन्वीनियंस है सिटीजन्स को झेलनी पड़ती है वो खत्म हो जाएगी। हर पांच वर्षों में दो से तीन महीने की एक विंडो आएगी जहां पे चुनाव होंगे, बाकी उसके अलावा कोई इस तरह की इनकन्वीनियंस नहीं होगी। सो ये मेजर एडवांटेजेस हैं जो कि अगर ये रिपोर्ट को, I mean ये रिपोर्ट को लागू किया जाता है, इसकी रिकमेंडेशन को लागू किया जाता है तो ये बेनिफिट मिलेगा। तो ये थी आज की हमारी करंट अफेयर्स की न्यूज। I hope कि ये सेशन आपको पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले सेशन में फिर मिलेंगे। Till then thank you, have a great day ahead.